Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR classes. Class-6 का Matter चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं आज हम, जो कि physics में भी है और केमिस्ट्री में भी है। बट एक बार आप Matter चैप्टर को, उसका कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, आपको दो बार पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक ही बार में आपको क्लियर हो जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। What is matter? Matter क्या है? तो आपके आसपास रखी हुई हर चीज़, even bed, cooler, fan, stool, chair, book, bag, water bottle, water, even आसपास की आपकी एयर भी, वो सब कुछ Matter है। ठीक, वो हर एक चीज़ Matter है जो कोई ना कोई स्पेस ऑक्यूपाई करती है और उसके पास एक अपना मास होता है। लाइक हम एक पेन लिए हुए हैं, ठीक, इस पेन को अगर हम वेट करें तो कोई ना कोई वेट इसका निकल आएगा। ठीक है, अब वेट भी निकल आएगा, वेट को ही हम मास कहते हैं। अगर हम इसको टेबल पे रख दें कहीं तो ये कोई ना कोई स्पेस लेगा रखने में। ठीक है, तो हर वो चीज़ जो रखने में स्पेस ले रही है और उसका कोई अपना वेट है, वो हर चीज़ Matter कहलाती है। ठीक है, हम भी खड़े होते हैं, जहाँ बैठते हैं कोई ना कोई स्पेस लेते हैं और हमारा अपना कोई ना कोई वेट होता है। ठीक, तो हम भी Matter हैं, आप भी Matter हो, प्लांट्स भी Matter है। कहने का मतलब है लिविंग थिंग्स हो या नॉन लिविंग थिंग्स हो, वो सब कुछ Matter है जिसमें अपना कोई वेट होता है और कोई ना कोई वो स्पेस ऑक्यूपाई करता है। ओके, तो अब हम समझ गए Solid, Liquid, गैस, कोई भी स्टेट हो, वो हर चीज़ Matter है जो स्पेस ऑक्यूपाई करती है और उसका अपना एक मास होता है। ओके, यानी वेट होता है। अब बात आती है कंपोजिशन ऑफ Matter. जिन कम, जो Matter है वो किन चीज़ों से मिलकर बना होता है। तो एंशिएंट टाइम पीरियड पे जब राम लक्ष्मण रहते थे तो इस टाइम पे रामचरितमानस लिखी गई थी। उसमें ये बात मेंशन है कि छित जल पावक गगन समीरा, पंच रचित अति अधम शरीरा। कहने का मतलब है क्षिति मतलब होता है पृथ्वी, जल मतलब वाटर, पावक मतलब फायर, गगन मतलब स्काई, समीरा मतलब एयर। ठीक, तो एयर, वाटर, अर्थ, स्काई और फायर, इन पंच तत्वों से मिलकर हमारा शरीर बना है। और हमारा शरीर क्या है? एक Matter है। तो कहने का मतलब है Matter इन सब चीज़ों से मिलकर बना है। ठीक है, तो उसके बाद कुछ और स्टडी हुई तो एक फिलोसफर थे महर्षि कनंदा, तो इन्होंने अपना एक सजेशन दिया कि Matter बहुत सारे छोटे-छोटे अणुओं से मिलकर बना है, जिसको हम अणु कह सकते हैं। ओके, अब ये जो अणु है ये भी बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलके बना है, जिसको हम कह सकते हैं परमाणु।
ओके, ये लिखा हुआ है। तो कहने का मतलब है Matter अणुओं से मिलकर बना है और अणु परमाणु से मिलकर बने हैं। फिर धीरे धीरे और स्टडी हुई। ग्रीक में जो थिंकर्स थे उन्होंने बताया कि जो परमाणु है, ये परमाणु नाम का जो पार्टिकल है उसी को उन्होंने एटम कहा। ठीक है, जॉन डाल्टन एक साइंटिस्ट थे, केमिस्ट थे, इन्होंने प्रूव कर दिया एक्सपेरिमेंट के थ्रू कि Matter बहुत सारे छोटे छोटे मॉलिक्यूल से मिलके बना है। ठीक, अब थ्योरी थोड़ी चेंज हो जाती है। Matter किससे बना है? मॉलिक्यूल से मिलके बना है, और मॉलिक्यूल किनसे मिलके बने हैं? एटम से मिलके बने हैं। कहने का मतलब है ये जैसे ऑक्सीजन है तो ये एक मॉलिक्यूल है, ठीक, ऑक्सीजन का फॉर्मूला होता है ओ टू। अब इसमें ओ टू जो है ऑक्सीजन का एक एटम और दूसरा भी ऑक्सीजन का एक एटम, दोनों दो एटम मिलके बना हुआ है ऑक्सीजन। ठीक है, तो ये जो दोनों एटम हैं, ठीक, सिंगल ओ और डबल ओ यानी ओ टू बन गया मॉलिक्यूल। अब ये बहुत सारे ऑक्सीजन मिलके बना लेते हैं, एक गैस बना लेते हैं जिसको हम कहेंगे Matter. क्लियर? तो ये बात आ गई। अब एटो-, एटॉमिसिटी कहते हैं। एटॉमिसिटी क्या होती है? तो total number of atom present in a molecule is called atomicity. कहने का मतलब है एक मॉलिक्यूल जितने नंबर ऑफ एटम से ब-, मिलकर बना होता है उससे उसकी एटॉमिसिटी कहते हैं। ठीक है, अब एटो-, एटॉमिसिटी वेरी करती है। कैसे? जैसे हीलियम एक मॉलिक्यूल है उसमें सिर्फ एक ही एटम होता है हीलियम का, तो इसको हम कह देते हैं मोनो एटॉमिक। ओके, यहाँ पर देखो हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, इन सब में एटम कितने हैं? हाइड्रोजन में टू हाइड्रोजन के एटम है, ऑक्सीजन में टू ऑक्सीजन के एटम है, क्लोरीन में टू क्लोरीन के एटम है। तो यहाँ पर सब में टू टू एटम मिलकर बने हुए हैं मॉलिक्यूल। ठीक, ये पूरा एक मॉलिक्यूल है। ठीक है, अब टू टू एटम से मिलकर बने हुए हैं तो इसको कहेंगे हम डाई एटॉमिक। डाई एटॉमिक, ठीक, डाई मतलब होता है टू, मोनो मतलब होता है वन। ठीक, अब यहाँ पर ओजोन देखो, यहाँ पर तीन ऑक्सीजन के एटम है, तीन जब एटम मिलकर बना रहे हैं तो इसको क्या कहेंगे? मोनो हो गया वन के लिए, डाई हो गया टू के लिए, ट्राई हो गया थ्री के लिए, तो ट्राइटॉमिक, ट्राइटॉमिक हो गया। अब तीन से भी ज़्यादा बहुत सारे मॉलिक्यूल, बहुत सारे एटम मिलकर कोई मॉलिक्यूल फॉर्म कर रहे हैं, जैसे सल्फर, यहाँ पर सल्फर के एट एटम मिलकर एक मॉलिक्यूल फॉर्म कर रहे हैं, तो इसको हम कहेंगे पॉलीएटॉमिक। तो इस तरह से हम किसी भी मॉलिक्यूल की एटॉमिसिटी को बता सकते हैं। ठीक है, उसमें प्रेजेंट नंबर ऑफ एटम के थ्रू। ओके, अब हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पार्टिकल्स, यानी कि Matter में जो मॉलिक्यूल पाया जाता है उनका कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है, उनका फीचर्स क्या होता है, उनका प्रॉपर्टी क्या होता है। तो देखो फोर मेन प्रॉपर्टी है इसका। एक तो बहुत ज़्यादा छोटा पार्टिकल होता है, ये जो मॉलिक्यूल है बहुत छोटा, बहुत टाइनी होता है, ठीक। और दूसरी बात, हर एक मॉलिक्यूल्स के बीच, जैसे कि आप Solid में देखो ये छोटे-छोटे बहुत सारे मॉलिक्यूल अटैच्ड हैं, मतलब अरेंज है, ठीक। तो हर दो मॉलिक्यूल्स के बीच में एक स्पेस मिलता है, तो उसको कहते हैं इंटर मॉलिक्यूलर स्पेस। इंटर मतलब दो मॉलिक्यूल के बीच का जो स्पेस हुआ उसको हम कहेंगे इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस।
ओके, तीसरी बात, उनमें रैंडम मोशन होता है। जितने भी मॉलिक्यूल हैं उनमें एक तरह का मोशन दिखाई देगा, मतलब एक तरह की काइनेटिक मतलब गति दिखाई देती है, उसको हम कहेंगे रैंडम मोशन। ठीक है, कि जितने भी मॉलिक्यूल हैं वो सब मोशन करते रहते हैं। फिर अट्रैक्ट टू ईच अदर, जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, मीन्स उनके बीच में एक फोर्स पाया जाता है, अट्रैक्शन फोर्स पाया जाता है। ठीक है, तो ये चार बातें हैं, चार Properties की मेन है, आपको ध्यान रखनी है। ठीक, पहली बहुत छोटे होते हैं, दूसरी इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है, तीसरी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है जिसे हम फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कह रहे हैं, और चौथी हर एक मॉलिक्यूल मोशन में होता है। ठीक है, वो बात अलग है Solid में कम मोशन होगा, liquid के मॉलिक्यूल्स का ज़्यादा मोशन होगा, गैस के मॉलिक्यूल्स का और भी ज़्यादा मोशन होगा, लेकिन वो मोशन में रहेंगे। ओके, अब एक एक करके सबको एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम क्लियर करेंगे कि कैसे ये सही है या नहीं। अब पहली बात आती है कि पार्टिकल्स बहुत ही छोटे होते हैं, वेरी स्मॉल टाइनी होते हैं, तो वो हम कैसे पता कर सकते हैं। अब देखो, पोटेशियम परमैंगनेट है, हमने बिल्कुल थोड़ा सा अमाउंट पोटेशियम परमैंगनेट का बिल्कुल इतना सा अमाउंट डाल दिया है हंड्रेड एम एल ऑफ वाटर में। ठीक, अब हमने डाला, ये बिल्कुल इतना सा अमाउंट था, ठीक, और इसने दे दिया एक पर्पल कलर। अब ये पर्पल कलर क्यों दे रहा है? इतने सारे वाटर में इतना थोड़ा सा कलर, मतलब पोटेशियम परमैंगनेट हम लोगों ने डाला है और पूरे में स्प्रेड होकर इतना सारा कलर दे रहा है, पर्पल कलर। ठीक, यानी इसके मॉलिक्यूल कितने छोटे होंगे, इतने से कलर में, इतने से पोटेशियम परमैंगनेट में इतने सारे मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं कि पूरे वाटर के कलर को चेंज कर रहा है वो। ठीक, अगर आप और भी क्लियर करना चाहते हो तो यहाँ से आपने टेन एम एल वाटर उठाया, मतलब सॉल्यूशन जो ये आपका तैयार हुआ है टेन एम एल सॉल्यूशन उठाया आपने और इसको आपने फिर से हंड्रेड एम एल वाटर में डाल दिया। अब आप देखो कलर फिर से पूरे में आ रहा है, बस लाइट आ रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें क्वांटिटी पोटेशियम परमैंगनेट की कम हो गई है। फिर से अगेन आप वही करो, टेन एम एल वाटर वही सॉल्यूशन को लो और हंड्रेड एम एल वाटर में डाल दो, तो फिर से आपको कलर और लाइटर दिखेगा, लेकिन स्प्रेड पूरे वाटर को कलर करता हुआ दिखाई दे रहा है। ठीक है, इसी तरह आप फिर से आगे फर्दर उसको कंटिन्यू करोगे तो आपको कलर प्रॉपर दिखेगा पूरे की पूरे वाटर में। कहने का मतलब है इतना थोड़ा सा अमाउंट आपने इतने सारे वाटर में मिक्स किया और वो प्रॉपरली वो मिक्स हो गया, पूरे पूरे वाटर के कलर को चेंज कर रहा है। इट मीन्स कितना छोटा मॉलिक्यूल होगा इसका, कितना टाइनी मॉलिक्यूल होगा कि इतनी सी जगह में मिलियंस ऑफ टाइनी मॉलिक्यूल्स यहाँ पर प्रेजेंट है।
ठीक है, तो एक्सपेरिमेंट से आप बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि कैसे हम कह सकते हैं इनके मॉलिक्यूल्स बहुत छोटे होते हैं। दूसरी बात आती है Matter के बीच में, Matter का जो मॉलिक्यूल्स होता है उनके बीच में क्या होता है, स्पेस होता है, इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस पाया जाता है। ठीक है, तो इसको हम लोग कैसे सिद्ध कर सकते हैं, तो हम हंड्रेड एम एल वाटर ले लें। ठीक है, आप कितना भी वाटर ले लो उसको मार्क कर दो कि इतना वाटर मेरे पास था। ठीक, सिलेंडर एक आपने सिलेंडर ले लिया है, उसमें वाटर फिल कर दिया है और हंड्रेड एम एल मार्क कर दिया। ठीक, अब इसमें वन स्पून शुगर डाल दिया। ठीक, मिक्स हो गई शुगर, उसके बाद भी सेम आपका जो मार्क मार्क है, मतलब कहने का मतलब है कि हंड्रेड एम एल वाटर ही यहाँ पर प्रेजेंट है, जो सॉल्यूशन बना है वो हंड्रेड एम एल ही बना है, इससे ना ज़्यादा है ना कम है। क्यों? क्योंकि वाटर के जितने मॉलिक्यूल्स थे उनके बीच बीच में एक स्पेस था जहाँ पर शुगर के मॉलिक्यूल आकर फिक्स हो गए, उनको एक्स्ट्रा जगह नहीं लगी अदर्स कि आपके वो लेवल को बढ़ा दें। ओके, तो इससे क्लियर हो जाता है कि हर एक मॉलिक्यूल्स के बीच में एक इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है। ठीक है, आप देखो यहाँ पर रेड कलर के शुगर के मॉलिक्यूल दिख रहे हैं और ब्लू कलर के वाटर के मॉलिक्यूल दिख रहे हैं और उन्हीं के बीच बीच में ये एक्यूमुलेट होता हुआ दिखाई दे रहा है। ओके, क्लियर हो गई बात। अब हम लोग बात करते हैं मॉलिक्यूल और कांस्टेंट रैंडम मोशन। भाई देखो, अभी हमने बात की थी कि जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कॉन्स्टेंटली दिन भर मोशन करते रहते हैं, हर टाइम वो मोशन में रहते हैं। ठीक है, कभी वो शांत नहीं बैठते। तो वो कैसे हम क्लियर कर सकते हैं? देखो, जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके पास एक मोशन होता है, धीरे धीरे वो जिगजैग मोशन इस तरह से इस तरह से करते रहते हैं। ठीक है, तो ये जिगजैग मोशन जो कर रहे हैं इसे इनकी kinetic energy होती है। ठीक है, इनके अंदर कोई ना कोई kinetic energy होती है जिसकी वजह से ये मोशन कर रहे होते हैं। ठीक है, अगर इसको आप इंक्रीज़ कर दो तो इनका मोशन भी इंक्रीज़ हो जाएगा, इनका मोशन डिक्रीज़ कर दो मतलब इनका टेम्परेचर डिक्रीज़ कर दो तो इनका मोशन भी कम हो जाएगा। लाइक खाना बनता है, जब गरम गरम बन रहा होता है तो उसकी महक दूर तक आती है। ठीक, क्यों? क्योंकि वहाँ के मॉलिक्यूल्स हीटेड हो गए हैं और गैसेस फॉर्म में उड़ के वो आपके नाक तक आ गए हैं। ठीक, लेकिन आप फ्रिज से खाना निकालो क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर बहुत ही लो है। अब लो टेम्परेचर की वजह से उनके मॉलिक्यूल्स में kinetic energy भी कम होगी, जिसकी वजह से वो मूवमेंट उसका उतना नहीं होगा। अब जब उसमें इतना ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा तो वो मॉलिक्यूल आपके नाक तक कैसे आएंगे? ठीक है, जब आप उसको गर्म करोगे तब उनके मॉलिक्यूल्स उड़ के आपके नाक तक आएंगे, आपको फ्रेगरेंस देंगे। ठीक, वैसे एक चीज़ और देख सकते हो आप लोग, वाटर में आपने थोड़ा सा कलर डाल दिया है, बिल्कुल थोड़ा सा कलर डाल दिया है। अब वो कलर स्प्रेड कितनी जल्दी से स्प्रेड हो रहा है और घूम घूम के पूरे वाटर के कलर को चेंज कर रहा है। ठीक है, अब ये वाटर के कलर को चेंज कर रहा है, इसका मतलब क्या है?
इनके बीच में जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो रैंडम मोशन में रहे होंगे, तभी तो वो जो कलर का पार्टिकल है तेज़ी से मूव करके पूरे वाटर के कलर को चेंज कर रहा है। ठीक है, तो इससे भी प्रूव हो जाता है कि जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं वो हमेशा मोशन में रहते हैं। क्लियर? अब ये जो मोशन करते हैं इसे हम कहते हैं ब्राउनियन मोशन। ब्राउनियन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस मोशन के बारे में बताया था, तो उन्हीं के नाम पर इसको कर दिया गया है ब्राउनियन मोशन। क्लियर हो गई बात। नेक्स्ट आते हैं the particle of matter always attract to each other. Means जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं Matter के अंदर वो सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, उनके बीच एक अट्रैक्शन फोर्स पाया जाता है। ठीक है, ये अट्रैक्शन फोर्स जितने ज़्यादा मॉलिक्यूल पास होते हैं उतना ही ज़्यादा होता है। मीन्स कहने का मतलब है Solid में ये मॉलिक्यूल्स बहुत पास पास होते हैं तो उनमें जो अट्रैक्शन फोर्स है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, जबकि liquid के मॉलिक्यूल्स कंपेरेटिवली दूर दूर होते हैं तो इनके बीच में अट्रैक्शन थोड़ा कम होता है इनके कंपैरिजन में। लेकिन गैस के मॉलिक्यूल्स बहुत ही दूर दूर होते हैं तो इनके बीच जो अट्रैक्शन का फोर्स होता है वो नेग्लिजिबल होता है, बिल्कुल ना के बराबर, बहुत थोड़ा सा होता है। ठीक है, लेकिन होता है। हर एक मॉलिक्यूल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी होता है और इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस भी होता है। ओके, अब इसको आप क्लियर कैसे करोगे एक्सपेरिमेंट के थ्रू। आप देखो, आपने क्या किया, हवा में अपने हाथ कैसे मूव करिए। जब आप हवा में हाथ को इस तरह से मूव करते हो तो बहुत ईजिली हाथ मूव हो जाता है, क्योंकि वहाँ के मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम है, जो आपको कम बल लगाना पड़ रहा है। ठीक है, मॉलिक्यूल्स काफ़ी दूर दूर हैं, ईजिली वो घूम जा रहे हैं। ठीक, लेकिन आप liquid में हाथ डाल दो तो क्या होगा, वहाँ पर मॉलिक्यूल्स बहुत ही डेंस्ड हैं, जिसकी वजह से आप जब अपना हैंड को मूव करोगे तो मूव होने में थोड़ी सी एनर्जी आपकी लगेगी, या आपको थोड़ा सा वजन या फिर थोड़ा सा आपको प्रेशर लगाने की जरूरत पड़ेगी। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पर इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस भी कम है, जिसकी वजह से इंटरमॉलिक्यूलर जो अट्रैक्शन है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, वो थोड़ा ज़्यादा है और एयर में बहुत कम है। तो यहाँ पर आप इजीली हैंड को अपने मूव करा रहे हो, जबकि वाटर में आप हैंड को मूव नहीं करा करो, करा पाओगे। इसके अलावा अगर आप Solid में करो तो Solid में तो हाथ भी नहीं डाल पाओगे। क्यों नहीं डाल पाओगे? क्योंकि उनके मॉलिक्यूल्स इतने पास पास होते हैं, उनके बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होता है, जिससे वो आपके हाथ को एंट्री नहीं देने देंगे। ठीक है, तो ये क्लियर कर देता है कि हर सारे मॉलिक्यूल्स के बीच फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। Solid में सबसे ज़्यादा, liquid में उससे कम, गैस में उससे कम। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करते हैं states of matter की। अब स्टेट ऑफ Matter, Matter की क्या क्या स्टेट है। ठीक, तो अभी आप लोग उतनी देर समझ रहे, समझ रहे हो कि Solid, liquid, गैस, ठीक है, यही तीनों स्टेट होती हैं, liquid, Solid, गैस। ठीक है, हर एक स्टेट में Matter प्रेजेंट होता है। भाई आपके आसपास रखी हुई चीज़ें तीन स्टेट में आपको दिखाई देंगी, या तो एयर के फॉर्म में दिखाई देंगी, या तो Solid के फॉर्म में दिखाई देंगी, या तो liquid के फॉर्म में दिखाई देंगी। भाई आप टेबल देख रहे हो तो वो Solid है, आप वाटर देख रहे हो तो liquid है, मिल्क देख रहे हो liquid है, ऑयल देख रहे हो liquid है।
और अगर आप गैसेस मॉलिक्यूल देख रहे हो तो आसपास की जो एयर प्रेजेंट है वो गैसेस है, ठीक है। तो तीनों, तीन टाइप के Matter आपको इजली देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसे ही हम कहते हैं state of matter. Properties of solid, solid की क्या प्रॉपर्टी होती है, अब हम एक एक करके सबकी प्रॉपर्टी देखेंगे, ठीक है। वही चीज़ें हैं, दोहराना है हमको और अच्छे से समझना है। जैसे कि जो Solid होते हैं, जितने भी Solid के मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं, एक दूसरे के बहुत पास प्रेजेंट होते हैं। और देखो टाइटली बिल्कुल पैक्ड है, बिल्कुल बीच में आपको बहुत ही इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस बहुत ही रेयर देखने को मिल रहा है, ठीक। स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, इनके बीच का जो मॉलिक्यूलर फोर्स है बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है। और वेरी स्मॉल वाइब्रेशन, वाइब्रेशन ये लोग जो मूवमेंट करते हैं बहुत ही कम करते हैं। और डेफिनेट शेप एंड वॉल्यूम, ये क्या है, अब जितने भी मॉलिक्यूल है बहुत ही ज़्यादा पास पास हैं, तो आप कोई भी Solid उठा के देखोगे, मैंने ये पेन, पेन पकड़ रखा है, ये भी Solid है, तो इसका एक डेफिनेट शेप है। क्यों है? क्योंकि इनके मॉलिक्यूल इतने पास पास अरेंज हैं कि ये लोग एक डेफिनेट शेप दे देते हैं इसको और एक वॉल्यूम दे दे देते हैं, ठीक है। तो एक डेफिनेट वॉल्यूम होता है और एक डेफिनेट शेप होता है हर एक Solid में, ठीक। जनरली हार्ड और रिजिड होते हैं, रिजिड मतलब कठोर, कठोरता होती है इसमें, ठीक है। Good conductor of heat, heat के बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, ठीक है। ज़्यादातर मेटल्स होते हैं जो सबसे ज़्यादा हार्ड माने जाते हैं, सबसे ज़्यादा Solid माने जाते हैं, वो आपके जो होते हैं वो बहुत ही अच्छे कंडक्टर होते हैं, ओके। नेक्स्ट बात करते हैं Properties ऑफ Liquid की। तो Liquid में Properties क्या होती है भाई, अभी हमने Solid में देखा तो बहुत टाइटली पैक होते हैं, ये लेस टाइटली पैक होते हैं। फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इन लोगों का बहुत ज़्यादा नहीं होता है जितना कि Solid का होता है, इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कुछ लेस होता है, ठीक है। और जो पार्टिकल का मूवमेंट है वो मूव कर सकते हैं एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे, मीन्स अगर कोई वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पर है तो वो यहाँ पहुँच सकता है, ठीक है। तो मूवमेंट अच्छा खासा होता है मॉलिक्यूल का। और जितने भी पार्टिकल्स हैं, अब आप किसी Liquid को लीजिए, Glass में रख देंगे तो वो Glass का शेप ले लेगा, आप एक थाली में रख दोगे तो थाली का शेप, शेप, शेप ले लेगा, ठीक। मतलब आप किसी भी कंटेनर में रखोगे उसका एक शेप ले लेता है वाटर, ठीक है। तो वही बात कही गई है कि इनका जो पर्टिकुलर शेप नहीं होता, आप जहाँ रखोगे उस कंटेनर का ये शेप ले लेते हैं, ठीक है। अब definite volume at given temperature, इनका वॉल्यूम डेफिनेट होता है, मीन्स आप एक टेम्परेचर पे किसी भी Liquid को रखोगे तो उनका वॉल्यूम डेफिनेट होता है, वो नहीं चेंज होता है। मीन्स आपने अगर थर्टी के टेम्परेचर पे रखा है तो वो वैसा ही बना रहेगा, अगर आपने उसका टेम्परेचर कुछ इंक्रीज़ किया है, कुछ डिक्रीज़ किया है, तो उसका वॉल्यूम चेंज हो सकता है। क्लियर। नेक्स्ट बात करते हैं Properties ऑफ गैसेस की। तो गैसेस की Properties भी बहुत ईजी हैं। इनके बीच में जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच में अट्रैक्शन बहुत, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत कम होता है और स्पेस भी बहुत कम होता है, सॉरी स्पेस बहुत लार्ज होता है, बहुत लार्ज स्पेस होता है, मतलब दूर दूर रहते हैं मॉलिक्यूल्स। और इनका ना तो एक डेफिनेट शेप होता है ना कि वॉल्यूम होता है, ठीक है। आप कहीं भी एयर को स्प्रे कर दोगे, आपने वो परफ्यूम स्प्रे किया तो उसके जो मॉलिक्यूल है दूर दूर तक उड़ जाएंगे हवा में, ठीक है। कोई उसका डेफिनेट शेप नहीं होगा, उसका कोई वॉल्यूम नहीं होगा, ठीक है। तो neither definite shape neither volume nor volume. फिर मूव इंडिपेंडेंटली मीन्स ये जो मॉलिक्यूल है आराम से बिंदास होकर इधर उधर घूमते रहते हैं, इनका कोई कंट्रोल नहीं है, कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से बहुत ज़्यादा पास नहीं रहते, ठीक है। और कंडक्टर तो बिल्कुल नहीं होते हैं, हीट का कोई कंडक्टिविटी ये लोग नहीं कर पाते हैं, ओके। तो ये हो गई Properties गैस की। अब तीनों में डिफ्रेंशिएशन देख लेते हैं, बहुत ही ईजी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं मास की। तो मास Solid में डेफिनेट होता है, आपको मास मिलेगा, liquid में भी होता है, गैस में भी होता है। शेप की बात करें तो डेफिनेट शेप Solid में आपको मिलेगा। आप कोई भी पेन उठाओगे या फिर कोई भी कप उठाओगे या कोई भी बॉक्स उठाओगे तो आपको एक शेप, शेप मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आपने अभी देखा तो वो दूसरे शेप का था और थोड़ी देर बाद देख रहे हो दूसरे शेप का होगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। Liquid एक्वायर कर लेता है, आप जिस भी कंटेनर में रखोगे उसका शेप एक्वायर कर लेगा। और गैस भी आप किसी भी कंटेनर में रखोगे उसी कंटेनर का गैस, अ, शेप एक्वायर कर देगा। मीन्स आपके स्प्रे बॉटल में है तो उस बॉटल का शेप लिए हुए हैं, आपने स्प्रे कर दिया रूम का शेप ले लिया उसने, ठीक। तो जहाँ भी रखोगे उसके शेप को पूरा पूरा ऑक्यूपाई करेगा वो, ठीक है। वॉल्यूम, वॉल्यूम की बात करें तो डेफिनेट वॉल्यूम होता है Solid में भी और liquid में भी, बट यहाँ पर वॉल्यूम कोई अवेलेबल नहीं होता, कोई वॉल्यूम की बात नहीं की जाती यहाँ पर गैस में, ठीक है। कंप्रेसिबिलिटी मीन्स आप उसको कितना दबा सकते हो, ठीक। तो Solid एक टुकड़ा है, एक कांच का टुकड़ा है, उसको आप कह दें आप दबा के उसको छोटा कर दो तो कर पाओगे? नहीं कर पाओगे। तो ये नॉट कंप्रेसिबल होता है। Liquid को भी आप नहीं कर सकते हो, निग्लिजिबल, बहुत ही हल्का फुल्का दबा सकते हो लेकिन इतना नहीं कर सकते हो, ठीक। लेकिन गैसेस को आप हाईली कंप्रेस कर सकते हो। आप सोचो एक छोटी सी स्प्रे बॉटल में इतना सारा गैसेस मॉलिक्यूल होते हैं, वो कैसे होते हैं? उनको हाईली कंप्रेस्ड करके, दबाकर, लिक्विफाइड कर कर, liquid फॉर्म में लाकर उसको उसके अंदर रखते हैं, ठीक है। क्योंकि गैस के इतने सारे मॉलिक्यूल कहाँ से वो इसके अंदर आएंगे भाई, उनको प्रेशर देकर उसको दबा कर तभी तो रखा गया है। तो गैसेस मॉलिक्यूल हमेशा बहुत ही ज़्यादा कंप्रेसिबल होते हैं, ठीक है। अब फ्लूइडिटी, फ्लूइडिटी का मतलब होता है फ्लो कितना कर सकता है मॉलिक्यूल उसका। तो यहाँ Solid में तो आप कोई फ्लो की बात ही नहीं कर सकते हो, कोई भी बहेगा नहीं वो, ठीक। Liquid भी आपका बह जाएगा और एयर भी बह जाएगा, ठीक है। तो फ्लूइडिटी आपको liquid में मिलेगी, गैस में भी मिलेगी, बट Solid में नहीं मिलेगी। रिजिडिटी, भाई रिजिड, रिजिड मतलब कि कितना कठोर है। तो Solid बहुत ज़्यादा कठोर होता है, liquid लेस कठोर होता है और गैस बिल्कुल भी कठोर नहीं होता, ठीक। मतलब रिजिडनेस उसमें नहीं होती है। नेक्स्ट बात करते हैं डिफ्यूज़न। तो डिफ्यूज़न क्या होता है? डिफ्यूज़न का मतलब होता है हायर मॉलिक्यूल से लोअर मॉलिक्यूल की तरफ मूवमेंट होना। मीन्स आपने जैसे स्प्रे किया, परफ्यूम डाला या डियो डाला, तो जब आप बिल्कुल पास में डालोगे तो बहुत सारे मॉलिक्यूल वहाँ पर इकट्ठा होंगे। वो इतने सारे मॉलिक्यूल इकट्ठा होंगे, जब वहाँ पर कंसंट्रेशन मॉलिक्यूल्स का ज़्यादा होगा, ठीक, तो वो लोग मूव करके कम कंसंट्रेशन में जाने की कोशिश करेंगे। Means higher concentration to low concentration वो मूव कर जाएंगे। मीन्स आपने यहाँ से स्प्रे डाला है, दूसरे या तीसरे रूम में आपको महक मिलेगी, आपकी मम्मा को महक मिल जाएगी कि स्प्रे डाला गया है, ठीक। तो आपके वो हायर कंसंट्रेशन से वो लोअर कंसंट्रेशन की तरफ बह के जाता है, ठीक। तो Solid में तो ये बहुत ही स्लो होता है, कोई डिफ्यूज़न इसमें देखने को नहीं मिलता है स्पेशली। लेकिन वाटर में आपको फास्ट डिफ्यूज़न मिलेगा और एयर में आपको वेरी फास्ट डिफ्यूज़न मिलेगा। <coughs> मीन्स अभी तो हमने स्प्रे का एग्जांपल दिया, बहुत तेज़ी से मूव करके पार्टिकल चले जाते हैं। अगर liquid की बात करें तो liquid में भी वाटर के मॉलिक्यूल बहुत तेज़ी से हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन में चले जाते हैं। मीन्स आप जैसे आ, कोई ग्रेन है, मतलब चने आप डिप करते हो पानी में, तो चने डिप करने के बाद वाटर उसके अंदर फिल हो जाता है। क्यों फिल हो जाता है? क्योंकि वाटर का मॉलिक्यूल बाहर ज़्यादा है, अंदर कम है चने के, तो बाहर से वो अंदर की तरफ मूव करते हैं। It means इसमें डिफ्यूज़न बहुत ज़्यादा होता है। Okay, number of free surface, number of free surface का मतलब है आपने वाटर रखा एक Glass में, ठीक है, तो आपको ये कहाँ से दिख रहा है? मान लो आपने स्टील के Glass में वाटर रखा है, अगल बगल से कहीं से दिख नहीं रहा आपको, तो सिर्फ आपको एक सरफेस है जहाँ से वाटर दिखेगा, ठीक है। तो liquid में वन ओनली वन सरफेस मिलता है और गैस में आपको कितने भी सरफेस कर सकते हो, ठीक है, कोई सरफेस का पता नहीं चलेगा। और Solid में भी आप कितने भी सरफेस कर सकते हो, कोई आइस का टुकड़ा है उसको आप चारों तरफ से तोड़ के कितने भी सरफेस बना लो, लेकिन वाटर आपको सिर्फ एक ही सरफेस पे मिलेगा, उसमें एक ही सरफेस दिखाई देगा। किसी भी कंटेनर में रखो, वो खुला हुआ पोर्शन केवल एक ही दिखेगा, ठीक है, उसे हम कहते हैं सरफेस। ठीक, तालाब में पानी भरा होता है, सिर्फ आपको ऊपर से ही दिखता है कि वाटर का एक एक सरफेस आपको दिखता है, उसके नीचे का सरफेस, उसके साइड का सरफेस तो नहीं दिखता ना। इसका मतलब वाटर सिर्फ एक सरफेस ही दिखाता है, ठीक है। Picking of molecule, sorry packing of molecule, तो ये हम जान चुके हैं कि Solid में जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं, क्लोजली पैक्ड होते हैं, जबकि वाटर में लेस क्लोजली पैक होते हैं, जबकि गैस में आपको वो दूर दूर तक दिखाई देंगे, बिल्कुल भी क्लोज नहीं पैक होते, ठीक। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स इसमें सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसमें वीक होता है, और इसमें नेग्लिजिबल, बिल्कुल थोड़ा सा आपको मॉलिक्यूलर फोर्स मिलेगा, ज़्यादातर वो फोर्स नहीं होता। इसके बाद एक्सपेंशन ऑफ हीटिंग, हीटिंग का एक्सपेंशन किस में सबसे ज़्यादा होगा? तो जब आप किसी Solid को गर्म करोगे तो इसमें एक्सपेंशन मतलब फैलना, तो वो देर से फैलेगा, ठीक, मतलब उसमें एक्सपेंशन लो होता है। वाटर को आप जब बॉयल करोगे तो बहुत तेज़ी से एक्सपेंड करेगा, फैलेगा, ठीक है, तो मोर देन Solid एक्सपेंशन होता है। जबकि एयर के मॉलिक्यूल आप थोड़ा सा उसको कुक कर दोगे, मान लो खाना बना रहे हो, तो जितने मॉलिक्यूल्स है बहुत ज़्यादा हीटेड हुए और तेज़ी से मूव करके जाएंगे, ठीक है, यानी कि बहुत तेज़ी से फैलेंगे। हल्का सा आप गैसेस मॉलिक्यूल को टेम्परेचर दोगे तो तेज़ी से मूव करेगा, ठीक है, तो more than liquid and solid.
ठीक है, इसमें एक्सपेंशन होता है। तो ये हो गई बात तीनों के कंपैरिजन की, और भी थोड़ा सा है, फिर ये हम लोग बात कर लेते हैं, इसको मैं यहाँ कर लेती हूँ, ठीक। तो motion of continuant constituent molecule, मतलब उसके अंदर जो मॉलिक्यूल प्रेजेंट है उनका मोशन कैसे होता है। तो Solid में आपको बहुत ही कम मिलेगा, वाटर में ज़्यादा मिलेगा और एयर में बहुत ही ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। प्रेशर मीन्स कौन सा Matter कितना प्रेशर देता है। मीन्स आप Solid का कोई टुकड़ा रखोगे, मान लो आपने पेन यहाँ पर रखा तो ये क्या कर रहा है, प्रेशर दे रहा है नीचे की तरफ, सिर्फ एक सरफेस पर प्रेशर दे रहा है, ठीक। तो बेस की तरफ वो डाउनवर्ड बेस की तरफ वो एक प्रेशर देता है, ठीक। लेकिन वाटर को आप किसी कंटेनर में रखोगे, जैसे आपने एक liquid <coughs> एक Glass वाटर रख लिया, तो आपको वो, वो वाटर इधर भी प्रेशर देगा, इधर साइड में भी प्रेशर देगा, ऊपर भी प्रेशर डालेगा, नीचे भी प्रेशर डालेगा। मीन्स चारों साइड, कंटेनर के चारों साइड जितनी भी बाउंड्री प्रेजेंट होंगी उस साइड पे वो एक प्रेशर डालता है, ठीक। एयर, एयर भी अपने आसपास की जो भी वॉल प्रेजेंट होती है उसमें प्रेशर डालती है, लेकिन Solid जो होता है सिर्फ बेस पर डाउनवर्ड प्रेशर ही डालता है, ठीक है। विस्कोसिटी, विस्कोसिटी का मतलब क्या होता है, मतलब गाढ़ापन कितना कम हो, ठीक है। अगर गाढ़ापन कम है तो उसको कहेंगे लो विस्कोसिटी, अगर गाढ़ापन ज़्यादा है तो उसको कहेंगे हायर विस्कोसिटी, ठीक है। तो भाई जो गाढ़ापन का मतलब ये होता है कि बहने की जो क्वालिटी है वो कितनी कम, कितनी ज़्यादा होती है। तो Solid में तो बिल्कुल नहीं होती बहने वाली जो टेंडेंसी होती है, लेकिन वाटर में ज़्यादा होती है, ठीक। वाटर मतलब विस्कस होता है ना, बिल्कुल पतला होता है, और जो एयर है वो, वो भी लीस्ट होता है, ठीक है। उसमें बह तो नहीं सकती, मतलब गिराने पर वो लिक्विफाइड नहीं हो जाएगी ना, ठीक। मीन्स विस्कोसिटी मतलब गाढ़ापन। सरफेस टेंशन, सरफेस टेंशन का मतलब होता है कि जैसे कि अब देखो, अभी हमने मॉलिक्यूलर फोर्स की बात की, तो फोर्स एक टाइप का होता है, एक होता है कोहेजन फोर्स <coughs> जो वाटर के, जैसे वाटर के मॉलिक्यूल हैं, तो वाटर के जितने भी मॉलिक्यूल हैं अपने एक दूसरे को वो पकड़े रहते हैं, अच्छे से जोर से वो पकड़े रहते हैं, ठीक है, एक फोर्स के थ्रू वो जुड़े रहते हैं, ठीक है। अब इनकी एक टेंडेंसी होती है वाटर की, liquid Matter की, <coughs> सॉरी, कि इतने ज़्यादा पकड़े रहते हैं कि आसपास का जो सरफेस होता है वहाँ पे थोड़ा सा एक खिंचाव पैदा करते हैं। मीन्स जब आप किसी कैपिलरी में वाटर लोगे तो जब वो ऐसे इस तरह से दिखाई देगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक नीचे की तरफ खिंचाव आता है जो सारे मॉलिक्यूल पकड़ के एक दूसरे को खींचते हैं, इसकी वजह से जो खिंचाव आता है इसी वजह से कहते हैं सरफेस, सरफेस टेंशन बनता है, ठीक है। ये कम से कम स्पेस को ये ऑक्यूपाई करना चाहते हैं, <coughs> सरफेस का जो, सरफेस का टेंशन कहते हैं इसको। इसी वजह से एक ड्रॉप है, वाटर ड्रॉप, वो दिखाई देती है, चारों तरफ से वो सिमट कर एक दूसरे को पकड़े रहते हैं, जिसकी वजह से उसका जो सरफेस वाला पोर्शन है वो बहुत कम से कम दिखाई देता है, ठीक है। इसे हम कहते हैं सरफेस टेंशन। वो आपको सिर्फ वाटर में ही मिलेगा, ना तो Solid में मिलेगा और ना ही गैस में मिलेगा, ठीक है। तो ये तीनों में कंपैरिजन हो गया और एक एक पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए अब आपका। अब आते हैं हम change in state of matter. Matter के स्टेट में कैसे चेंज होता है? भाई Matter के तीन स्टेट हमने अभी बताए, कौन कौन से?
Solid, liquid, gas. अब Solid की बात करें तो क्या अगर हम आइस क्यूब ले लें तो उसको हम Solid कह सकते हैं। Liquid ले लें यानी हम आइस क्यूब को पिघला दें, मेल्ट कर दें, मीन्स उसका टेम्परेचर बढ़ा दें तो क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, liquid फॉर्म में आ जाएगा। अगर उस liquid को टेम्परेचर इतना बढ़ा दें कि वाटर इवेपोरेट कर जाए गैसेस फॉर्म में, तो पॉसिबल है। <coughs> तो ये क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, Solid से liquid हो रहा है, liquid से गैस हो रहा है। Solid से जब liquid गया कोई आइस क्यूब तो उसको कहेंगे मेल्टिंग, मेल्ट हो रहा है। अब liquid से जब वो गैसेस फॉर्म में गया तो इसको कहेंगे इवेपोरेशन, इवेपोराइजेशन, ठीक। मतलब वाटर जो है वो आपका इतना ज़्यादा हीटेड हो रहा है, उसके मॉलिक्यूल इतने ज़्यादा हीटेड हो रहे हैं कि गैसेस फॉर्म में वो कन्वर्ट हो रहे हैं। इस प्रोसेस को हम कहते हैं इवेपोरेशन, ठीक। अब गैसेस फॉर्म आपका जो भाप है, भाप को फिर से आप वाटर फॉर्म में कर सकते हो, इस प्रोसेस को कहते हैं हम कंडेंसेशन। Liquid को आप वाटर को मतलब फिर से आप फ्रीज में रख दो, फ्रीजर में रख दो तो क्या हो जाएगा, Solid बन जाएगा, इसको कहते हैं फ्रीजिंग। ओके, तो <coughs> कहने का मतलब है किसी भी Matter की स्टेट को आप या तो उसका टेम्परेचर बढ़ा दो या उसका टेम्परेचर घटा दो तो आपका वो स्टेट चेंज कर देगा, ठीक। Solid है, अगर उसका आप टेम्परेचर घटाओगे तो क्या हो जाएगा, मेल्टिंग स्टेज में आ जाएगा। सॉरी, Solid है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो उस प्रोसेस को कहेंगे मेल्टिंग, वो आ जाएगा liquid स्टेज में। Liquid का आप टेम्परेचर बढ़ाओगे इवेपोरेशन होगा, गैसेस फॉर्म में आ जाएगा। गैस का आप टेम्परेचर और बढ़ाओगे, सॉरी कम करोगे तो कंडेंसेशन हो जाएगा, liquid बन जाएगा। Liquid को आप फ्रीज करोगे तो फ्रीजर से, तो वो Solid बन जाएगा। <coughs> सॉरी, <coughs> कहने का मतलब है आप टेम्परेचर बढ़ाओगे या घटाओगे तो स्टेट में कोई ना कोई चेंज आएगा, ठीक है। इसे कहते हैं हम स्टेट ऑफ Matter का चेंज। ओके, ये पूरा चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट हो चुका है। इसके अलावा कोई भी क्वेरी हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपको सॉल्व करके देंगे। आज के लिए इतना ही, thank you.